प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे राज्य के स्वरूप का चौथा सिद्धांत। क्या राज्य के स्वरूप का चौथा सिद्धांत ले रहे हैं? राज्य का यंत्रीय सिद्धांत। क्या? राज्य का यंत्रीय सिद्धांत, जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। पुराने से प्यारे विद्यार्थियों, मैंने आपको कहा था कि राज्य के स्वरूप के संदर्भ में मुख्यतः पंद्रह सिद्धांत प्रचलित हैं। मैं पंद्रह के पंद्रह सिद्धांत आपको समझाऊंगा, जिसमें आज हम चौथे सिद्धांत की बात कर रहे हैं। वो कौन सा सिद्धांत है? राज्य का यंत्रीय सिद्धांत। यस बेटा, जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है इसको मैं बेहतर तरीके से समझाऊं तो सर्वप्रथम आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, जिससे प्रतिदिन जो मैं एक लेक्चर में YouTube चैनल पर अपलोड करता हूं उसकी जानकारी सूचना आपको प्राप्त हो सके। यस, ध्यान दें, राज्य का यंत्रीय स्वरूप जैसा कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है। वैसे देखा जाए तो राज्य का जो यंत्रीय सिद्धांत है यह प्राचीन यूनान में भी प्रचलित था, रोमन काल में भी प्रचलित था, परंतु आधुनिक युग में विशेषकर इसे, जैसा कि मैंने यहाँ पर नाम भी नोट किया है, Thomas Hobbes, John Locke, Jeremy Bentham और रूसो इसके प्रमुख समर्थक थे। किसके? राज्य के यंत्रीय सिद्धांत की। अब जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है, वास्तविक रूप में ये राज्य की तुलना मशीन से करता है। बहुत महत्वपूर्ण बात है ये। क्या राज्य की तुलना किससे करता है? मशीन से करता है। <laughs> जैसे राज्य का आंगिक सिद्धांत राज्य की तुलना किससे करता है? जीवित प्राणी से करता है, है? सावयव से करता है। ठीक उसी प्रकार से जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है वह राज्य की तुलना मशीन से करता है। और ये सिद्धांत ये कहता है कि जिस प्रकार से मनुष्यों ने नए-नए आविष्कार कर कर नई-नई मशीनों का निर्माण किया है, किसके लिए? अपने उपयोग और लाभ के लिए। ठीक इसी प्रकार से मनुष्य ने सामाजिक संस्थाओं और राज्य का निर्माण भी अपने लाभ और उपयोगिता के लिए ही किया है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो राज्य है उस राज्य की तुलना मशीन से की जाती है। जैसे मशीन अपने आप में एक उपकरण है, ठीक उसी प्रकार से जो राज्य है यह भी अपने आप में एक उपकरण है, एक साधन है और साध्य है व्यक्ति। अर्थात व्यक्ति अपनी उपयोगिता के लिए, लाभ के लिए राज्य का निर्माण करता है। जैसा कि थॉमस हॉब्स की बात लेते हैं तो थॉमस हॉब्स ने राज्य के बारे में अपना सामाजिक समझौता सिद्धांत दिया है, जिसके अंतर्गत व्यक्तियों ने अपने आत्म संरक्षण के लिए या अपने जीवन की रक्षा के लिए राज्य का निर्माण किया है। तो यहाँ मूल बात ये आती है कि ये जो यंत्रीय सिद्धांत है यह व्यक्ति को साध्य मानता है, राज्य को साधन मानता है। इसलिए यहाँ मुख्य जो बात ध्यान रखने की है वो ये है कि राज्य का जो यंत्रीय सिद्धांत है वह राज्य की तुलना मशीन से करता है। अब मैं एक एक बात को यहाँ समझाऊंगा। सबसे पहले मैंने यहाँ आपके लिए एक डायग्राम बनाया है, इस डायग्राम को समझें, उसके बाद में सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। डायग्राम क्या कह रहा है कि वास्तविक रूप में राजनीतिक चिंतन के इतिहास में, क्या राजनीतिक चिंतन के इतिहास में राज्य की प्रकृति, कार्यों तथा व्यक्ति और राज्य के संबंध में विभिन्न सिद्धांत प्रस्तुत किए गए हैं और उन सिद्धांत में आज हम चौथा सिद्धांत ले रहे हैं, राज्य का यंत्रीय सिद्धांत। मतलब प्राचीन काल से, चाहे पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के इतिहास का अध्ययन करें या भारत के राजनीतिक चिंतन के इतिहास का अध्ययन करें, तो वास्तविक रूप में राज्य की क्या प्रकृति हो, राज्य के क्या कार्य हों तथा व्यक्ति और राज्य के क्या संबंध हैं, इसके ऊपर विद्वानों ने समय-समय पर अपने विचार प्रस्तुत किए हैं और जो है विचारों का समुच्चय है वह सिद्धांत कहलाता है। तो इस प्रकार से आज तक लगभग पंद्रह सिद्धांत प्रस्तुत कर दिए गए हैं। किसके बारे में? राज्य के स्वरूप के बारे में। मतलब राज्य के स्वरूप के बारे में, इसका मतलब होगा कि राज्य की प्रकृति, राज्य के कार्य, राज्य के लक्ष्य, राज्य के तत्व, व्यक्ति और राज्य के संबंध क्या हो, इसके बारे में विद्वानों ने अलग-अलग विचार दिए हैं और वो विचारों का जो समूह होता है वो सिद्धांत कहलाते हैं, जिसमें आज हम चौथे सिद्धांत की बात कर रहे हैं, राज्य का यंत्रीय सिद्धांत। फिर मैंने आगे लिखा है कि राज्य की प्रकृति से जुड़े हुए, राज्य की प्रकृति से जुड़े हुए जो सिद्धांत हैं, इन सिद्धांतों को विविध परिप्रेक्ष्य भी कह सकते हैं। मतलब यहाँ आप ऐसे भी लिख सकते हैं, राज्य का यंत्रीय परिप्रेक्ष्य, अर्थात इनको परिप्रेक्ष्य की संज्ञा भी दी जाती है। अब देखिएगा इधर मैंने लिखा है चार नंबर, मतलब राज्य के स्वरूप का चौथा सिद्धांत ले रहे हैं जिसका नाम है राज्य का यंत्रीय सिद्धांत। अब यहाँ है इसके अंतर्गत मुख्य बात है, ये बात आप समझ जाइएगा, इसके बाद में ये सारी बातें समझने में आपको कतई दिक्कत नहीं आएगी। प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, आपसे जैसे किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा सकता है क्या कि राज्य की तुलना मशीन से निम्न में से किस सिद्धांत के अंतर्गत की जाती है। क्या राज्य की तुलना मशीन से निम्न में से किस सिद्धांत के अंतर्गत की जाती है, तो किस में की जाती है? राज्य के यंत्रीय सिद्धांत में। या आपसे ये पूछ लिया जाए कि राज्य की तुलना जीवित प्राणी से या व्यक्ति के शरीर से निम्न में से किस सिद्धांत में की जाती है, तो किस में की जाती है? आंगिक सिद्धांत में या सावयव सिद्धांत में या जैव सिद्धांत में है। राज्य के स्वरूप का जैव या आंगिक या सावयव सिद्धांत मैंने अपलोड कर दिया है। तो यहाँ मुख्यतः मैं पंद्रह के पंद्रह सिद्धांत इसलिए समझाना चाहता हूँ जिससे कि मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थी राज्य के स्वरूप को बेहतर तरीके से समझ सकें। अब मैंने यहाँ नोट किया है क्या कि राज्य की तुलना मशीन से करता है, मतलब जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है वह राज्य की तुलना मशीन से करता है। किससे करता है? मशीन से करता है, मतलब एक उपकरण से करता है, एक साधन से करता है। राज्य की तुलना मशीन से करता है जिसे मनुष्य ने अपने लाभ या उपयोग के लिए सोच विचार कर बनाया या फिर इसका आविष्कार किया। मतलब यहाँ राज्य की तुलना मशीन से की जा रही है यंत्रीय सिद्धांत में, जिसे कि मनुष्य ने, जिसे कि मनुष्य ने अपने लाभ या उपयोग के लिए सोच विचार कर बनाया या फिर जो है इसके लिए आविष्कार किया। मतलब ये विशेषकर हम ये कहेंगे कि राज्य की तुलना मशीन से की जा रही है और जिसे मनुष्य ने अपने लाभ या उपयोग के लिए, लाभ या उपयोग के लिए सोच विचार कर बनाया है। मतलब यहाँ हम ये कह सकते हैं कि भाई जो मशीनें हैं उन मशीनों का भी धीरे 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 आविष्कार किया गया है। किसके लिए? अपने उपयोग के लिए, अपने लाभ के लिए, अपने लाभ के लिए। ठीक इसी प्रकार से सामाजिक संस्थाओं का और राज्य का निर्माण भी मनुष्यों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए सोच समझ कर किया है। यही राज्य का यंत्रीय सिद्धांत कहलाता है। मतलब यहाँ राज्य की तुलना मशीन से की जाती है। जिस प्रकार से मशीनों का जो निर्माण है वह मनुष्यों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए किया है, ठीक उसी प्रकार से राज्य या सामाजिक संस्थाओं का निर्माण भी मनुष्यों ने अपने उपयोग या लाभ के लिए ही किया है। अतः इसी आधार पर कहा जा सकता है कि राज्य का जो यंत्रीय सिद्धांत है ये राज्य को एक साधन मानता है जबकि व्यक्ति को साध्य मानता है। अगर हम संपूर्ण पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के इतिहास का अध्ययन करें तो मुख्यतः दो ही प्रश्न बनते हैं। कोई विचारधारा तो ये कहते हैं कि व्यक्ति अपने आप में साध्य है, राज्य साधन है। कोई विचारधारा ये कहती है कि व्यक्ति अपने आप में साधन है, राज्य साध्य है। जैसे कि आदर्शवादी विचारधारा जिसमें कि हम विशेषकर हीगल का नाम ले सकते हैं, वो राज्य को साध्य मानते हैं, व्यक्ति को साधन मानते हैं। जबकि उदारवाद की बात आती है तो उदारवादी विचारधारा व्यक्ति को साध्य मानती है, राज्य को साधन मानता है। ठीक इसी प्रकार से जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है यह भी व्यक्ति को साध्य मानता है और राज्य को साधन मानता है। मूल विवाद दो पर ही है कि व्यक्ति को साध्य माने या साधन माने, राज्य को साध्य माने या साधन माने। तो यहाँ यंत्रीय सिद्धांत व्यक्ति को साध्य मान रहा है और राज्य को एक उपकरण या साधन मान रहा है, इसलिए यहाँ पर राज्य की तुलना मशीन से की जा रही है। चूंकि मशीन अपने आप में एक उपकरण है, एक साधन है, ठीक इसी प्रकार से राज्य भी अपने आप में एक उपकरण है, एक साधन है, जबकि व्यक्ति अपने आप में साध्य है। ये सारी बातें मैं एक एक करके आगे आपको समझाता हूँ। चलिए बेटा, यह एक आधुनिक सिद्धांत है, मतलब राज्य के स्वरूप का जो यंत्रीय सिद्धांत है यह एक आधुनिक सिद्धांत है। वैसे मैं फिर कह रहा हूं कि प्राचीन समय में भी इसके कुछ संकेत हमें दिखाई देते हैं, जैसे मैंने यहाँ लिखा भी है, आगे लिखेंगे, जो सत्रहवीं शताब्दी के मशीनी युग में व्यवस्थित रूप में सामने आया। हालांकि इसके संकेत यूनानी और रोमन विचारकों के द्वारा भी दे दिए गए थे। मतलब जो ये यंत्रीय सिद्धांत है एक आधुनिक सिद्धांत है जो कि सत्रहवीं शताब्दी के मशीनी युग में व्यवस्थित रूप में सामने आया, क्योंकि सत्रहवीं शताब्दी में जो है हम ये कहेंगे कि मशीनी युग आ गया था, और जब मशीनी युग आ गया तो यहाँ पर मनुष्य ने सोचा कि भाई जब हम अपने उपयोग और लाभ के लिए मशीनों का निर्माण कर सकते हैं, तो ठीक इसी प्रकार से हम जो है सामाजिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में सामाजिक संस्थाओं, राजनीतिक संस्थाओं या राज्य का निर्माण कर सकते हैं, जिससे कि हम शांति से व्यवस्थित रूप में अपना जीवन जी सके। चूंकि सामाजिक संस्थाओं और राज्य का निर्माण किसके लिए किया जाता है, जैसे मैंने यहाँ नोट भी किया, शांति व्यवस्था और सुरक्षा के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर वास्तविक रूप में शांति व्यवस्था और सुरक्षा के लिए राज्य का निर्माण किया जाता है, सामाजिक संस्थाओं का निर्माण किया जाता है। ठीक इसी प्रकार से व्यक्ति को अपने शारीरिक सुख सुविधाओं के लिए जो है मशीनों का निर्माण करना पड़ता है। तो इसी कारण यहाँ पर जो है राज्य की तुलना मशीन से की जा रही है। तो ध्यान देंगे, यह एक आधुनिक सिद्धांत है जो सत्रहवीं शताब्दी के मशीनी युग में व्यवस्थित रूप में सामने आया। हालांकि इस यंत्रीय सिद्धांत के संकेत हमें यूनानी और रोमन विचारों के अंतर्गत भी मिल जाता है। अगली बात, नई मशीनों के मतलब चूंकि मनुष्य ने अपने उपयोग और लाभ के लिए विशेषकर सत्रहवीं शताब्दी से नए नए आविष्कार करना शुरू किया, जिसे कि मशीनी युग की संज्ञा दी जाती है। मतलब एक प्रकार से औद्योगिक क्रांति यहाँ आ गई थी। तो नई मशीनों के आविष्कार जैसे पवन चक्की, पंप, छापे खाने, है, चाबी की घड़ी आदि को देख करके पश्चिमी विचारकों को यह सूझा, मतलब इन्होंने ये विचार किया कि सामाजिक संस्थाएं तथा राज्य भी ऐसे उपकरण हैं जिनसे शांति व्यवस्था और सुरक्षा स्थापित करने के लिए बनाया गया है या जिनसे शांति व्यवस्था और सुरक्षा की स्थापना की जा सकती है। मतलब यहाँ जो मुख्य बात समझने की है वो ये है कि भाई सत्रहवीं शताब्दी में क्या हुआ कि नई मशीनों का आविष्कार शुरू किया गया मनुष्यों के द्वारा, जिससे कि मनुष्यों को शारीरिक रूप में सुख सुविधाओं की प्राप्ति हो। तो इसके लिए जैसे पवन चक्की का आविष्कार किया गया, पंप का आविष्कार किया गया, छापे खाने का आविष्कार हुआ, चाबी की घड़ी का आविष्कार हुआ आदि और भी बहुत है। आदि को देख करके, मतलब ये जो नए आविष्कार हुए इनको देख करके जो पश्चिमी विचारक है, पश्चिमी विचारकों ने ये सूझा, मतलब पश्चिमी विचारकों ने महसूस किया कि सामाजिक संस्थाएं तथा राज्य भी ऐसे उपकरण हैं जिनसे वास्तविक रूप में क्या शांति व्यवस्था और सुरक्षा स्थापित की जा सकती है, या फिर जो है वास्तविक रूप में सामाजिक संस्थाओं तथा राज्यों का निर्माण इसलिए किया गया जिससे कि शांति व्यवस्था और सुरक्षा स्थापित करने के लिए इन्हें बनाया गया। मतलब वास्तविक रूप में शांति व्यवस्था और सुरक्षा स्थापित करने के लिए इनको बनाया। मतलब पश्चिमी विचारकों ने ये महसूस किया कि जब भाई हम वास्तविक रूप में पवन चक्की, पंप, छापे खाने और चाबी की घड़ी का आविष्कार कर रहे हैं तो इससे क्या है, व्यक्ति को शारीरिक रूप में है, भौतिक रूप में सुख सुविधाओं की प्राप्ति हो रही है। तो ठीक इसी प्रकार से वास्तविक रूप में मनुष्य के द्वारा सामाजिक संस्थाएं और राज्यों का निर्माण किया गया। क्यों किया गया? जिससे कि शांति व्यवस्था और सुरक्षा की स्थापना हो सके। मैंने यहाँ नोट किया, शांति व्यवस्था और सुरक्षा स्थापित करने के लिए बनाया। मतलब मनुष्यों ने शांति व्यवस्था और सुरक्षा को स्थापित करने के लिए सामाजिक संस्थाएं और राज्यों का निर्माण किया, इसलिए इसे यंत्रीय सिद्धांत कहा जाता है। अब अगली बात आती है इस सिद्धांत की मुख्य मान्यताएं।
मतलब जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है, इसकी जो मुख्य मान्यता है वो क्या है, इसके लिए मैंने आपके लिए चार बिंदु बनाए हैं। इन चार बिंदु से आप राज्य का यंत्रीय सिद्धांत की मान्यताओं को आसानी से समझ सकते हैं। नंबर एक, राज्य एक सामाजिक संस्था है। मतलब राज्य का जो यंत्रीय सिद्धांत है वह राज्य को एक सामाजिक संस्था मानता है। क्या मानता है बेटा? राज्य को, राज्य को एक सामाजिक संस्था मानता है। अब इसको जरा समझें आप। इसका मतलब क्या है कि जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है वह वास्तविक रूप में राज्य और समाज में अंतर मानता है। मतलब जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है वह राज्य और समाज में अंतर करता है। सबसे पहले बात ध्यान रखनी, राज्य और समाज में अंतर करता है। और जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है यह वास्तविक रूप में राज्य को एक सामाजिक संस्था तो मानता है लेकिन प्राकृतिक संस्था नहीं मानता है। मतलब यंत्रीय सिद्धांत का कहना है कि राज्य एक प्राकृतिक संस्था नहीं है, राज्य तो एक सामाजिक संस्था है। राज्य का निर्माण व्यक्तियों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए किया है। जैसे मनुष्यों का निर्माण मनुष्यों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए किया है, वैसे ही वैसे ही राज्य का निर्माण, राज्य का निर्माण, सामाजिक संस्थाओं का निर्माण व्यक्तियों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए किया है। इसलिए जो राज्य है वह एक सामाजिक संस्था तो है लेकिन प्राकृतिक संस्था नहीं है। और जो यंत्रीय सिद्धांत है राज्य एवं समाज में अंतर मानता है, ये नोट करना है आपको। मतलब यंत्रीय सिद्धांत राज्य और समाज में अंतर मानता है। जबकि जो आंगिक सिद्धांत है, आंगिक सिद्धांत मैं अपलोड कर चुका हूं, मतलब जो राज्य के स्वरूप का जैव सिद्धांत है, जैव या आंगिक या सावयव सिद्धांत, जो कि प्रथम ही सिद्धांत है, मैंने पहले ही जो पहला लेक्चर अपलोड किया है, जिसे कि राज्य के स्वरूप का सबसे पुराना सिद्धांत भी कहा जाता है, आंगिक सिद्धांत मैंने अपलोड कर दिया है। तो आंगिक सिद्धांत क्या करता है? आंगिक सिद्धांत ने स्वीकार नहीं किया क्या? राज्य समाज में अंतर को। मतलब जो आंगिक सिद्धांत या जैव सिद्धांत है, जो कि राज्य की तुलना जीवित शरीर से या जीवित प्राणी से, सावयव से करता है, व्यक्ति से करता है, तो आंगिक सिद्धांत क्या है? आंगिक सिद्धांत ने राज्य समाज में अंतर को स्वीकार नहीं किया है। ध्यान देंगे यहाँ, अंतर स्वीकार नहीं किया राज्य और समाज में, जबकि यंत्रीय सिद्धांत राज्य और समाज में अंतर स्वीकार करता है। तो फिर इसके अनुसार, किसके अनुसार? आंगिक सिद्धांत के अनुसार राज्य संपूर्ण राज्य संपूर्ण समाज का द्योतक नहीं है, बल्कि उसका एक विशिष्ट संगठन है। क्या? उसका एक विशिष्ट संगठन है। क्यों? क्योंकि वास्तविक रूप में समाज प्राकृतिक और राज्य कृत्रिम, अर्थात यहाँ पर जो आंगिक सिद्धांत है वह समाज को प्राकृतिक मानता है और राज्य को कृत्रिम मानता है। जबकि यहाँ पर आप स्वयं देखेंगे राज्य को एक सामाजिक संस्था माना गया है, इसको प्राकृतिक नहीं माना है। क्या? सामाजिक संस्था माना है लेकिन प्राकृतिक नहीं माना है। जबकि आंगिक सिद्धांत क्या मान रहा है कि उसका विशिष्ट संगठन है और समाज को ये प्राकृतिक मानता है और राज्य को कृत्रिम मानता है। कौन मानता है? ये आंगिक सिद्धांत। इसके बाद में यंत्रीय सिद्धांत के अनुसार समाज सदा से विद्यमान रहा है और राज्य सदा से नहीं, बल्कि सभ्यता के सभ्यता के विकास के किसी स्तर पर आकर के जो है राज्य का निर्माण किया जाता है। इसलिए समाज तो सदा से विद्यमान रहे हैं, लेकिन राज्य सदा से विद्यमान नहीं रहे हैं। कौन कह रहा है ये? ये यंत्रीय सिद्धांत कह रहा है। तो राज्य एक सामाजिक संस्था है, ये यंत्रीय सिद्धांत कह रहा है। नोट करेंगे। दूसरी मान्यता, राज्य साधन है साध्य नहीं। अब ध्यान दें आप, राज्य साधन है साध्य नहीं, मतलब जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है यह वास्तविक रूप में राज्य को एक साधन मानता है, एक उपकरण मानता है। क्यों? क्योंकि राज्य की तुलना मशीन से की जा रही है तो मशीन एक उपकरण होता है। ठीक इसी प्रकार से जो यंत्रीय सिद्धांत है यह राज्य को एक साधन मानता है, साध्य नहीं। अर्थात यंत्रीय सिद्धांत का कहना है कि राज्य का निर्माण, सामाजिक संस्थाओं का निर्माण व्यक्तियों ने अपने हित के लिए किया है, अपने भलाई के लिए किया है, अपने लाभ के लिए किया है, अपने उपयोग के लिए किया है। इसलिए यहाँ वास्तविक रूप में व्यक्ति अपने आप में साध्य बन जाता है, जबकि राज्य अपने आप में साधन है। तो ध्यान रखना, ये जो यंत्रीय सिद्धांत है वह राज्य को एक साधन मानता है, साध्य नहीं मानता है। यहाँ पर साध्य तो व्यक्ति को माना जाता है। अर्थात वास्तविक रूप में राज्य का निर्माण व्यक्तियों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए किया है, इसलिए राज्य अपने आप में साधन है और व्यक्ति अपने आप में साध्य है। जैसा कि मैंने यहाँ लिखा है, राज्य का आविष्कार मनुष्य ने किया है, किसके लिए? अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए। अर्थात वास्तविक रूप में जो ये राज्य है इसका आविष्कार मनुष्य ने किया है, और मनुष्य ने इसका आविष्कार किस लिए किया है? अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए। इसलिए जो ये राज्य है ये आवश्यकता की पूर्ति का साधन है। नोट करेंगे, राज्य मनुष्यों की आवश्यकता की पूर्ति का साधन है, और मनुष्यों की आवश्यकता की पूर्ति का साधन है, किन आवश्यकताओं की पूर्ति करता है? ये शांति, व्यवस्था और सुरक्षा जैसी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। इसलिए राज्य मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन। नोट करेंगे, राज्य मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन है, और राज्य का आविष्कार मनुष्य ने ही किया है। मनुष्य ने किया है, किस लिए किया है? शांति, व्यवस्था और सुरक्षा की स्थापना के लिए किया है। इसलिए राज्य अपने आप में एक साधन है। और इसी सिद्धांत ने, मतलब राज्य के अंतरिक्ष सिद्धांत ने व्यक्तिवाद को बढ़ावा दिया। अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में चूंकि स्पष्ट रूप में कहा जा रहा है कि व्यक्ति अपने आप में साध्य होगा, और व्यक्तिवादी विचारधारा का केंद्र बिंदु भी क्या होता है? व्यक्ति की स्वतंत्रता होता है। व्यक्तिवाद के अंतर्गत भी व्यक्ति को अपने आप में साध्य माना जाता है, जबकि राज्य को, अन्य संस्थाओं को साधन माना जाता है। अतः कहा जा सकता है कि सिद्धांत ने, मतलब यांत्रिक सिद्धांत ने व्यक्तिवाद को बढ़ावा दिया, जो आगे चलकर उदारवाद के रूप में विकसित हुआ। मतलब यह व्यक्तिवादी विचारधारा ही आगे चलकर उदारवाद के रूप में विकसित हो जाती है। और उदारवादी विचारधारा का भी जो केंद्र बिंदु होता है वह व्यक्ति की स्वतंत्रता होता है। उदारवादी विचारधारा के अंतर्गत भी, क्या बोल रहा हूँ, उदारवादी विचारधारा के अंतर्गत भी व्यक्ति को अपने आप में साध्य माना जाता है, जबकि राज्य को साधन माना जाता है। उदारवादी विचारधारा का केंद्र बिंदु भी व्यक्ति की स्वतंत्रता ही होता है। अतः यह स्पष्ट हो रहा है कि जो यंत्रीय सिद्धांत है ये राज्य को साधन मानता है, साध्य नहीं। अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में राज्य साधन है, किसका साधन है? व्यक्ति का साधन है, और व्यक्ति अपने आप में साध्य है। मतलब मनुष्य ने अपनी आवश्यकता की पूर्ति का इसे साधन बनाया है। किसको? राज्य को। और वैसे भी देखा जाए तो राज्य और समाज का निर्माण मनुष्यों ने किया है, अपने लिए किया है। इसलिए वास्तव में व्यक्ति अपने आप में साध्य है और साध्य होना भी चाहिए, जबकि राज्य और समाज अपने आप में साधन ही, ये व्यक्ति के उपकरण है, क्योंकि मनुष्यों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए इनका निर्माण किया है। इसलिए यदि राज्य के द्वारा व्यक्तियों के हित में कानून नहीं बनाया जाता है, व्यक्तियों के हित में कार्य नहीं किया जाता है, तो ऐसी स्थिति में जनता के द्वारा उसका विरोध किया जाना चाहिए और किया भी जाता है। तो ये जो बातें हैं ये स्पष्ट कर रही हैं कि राज्य अपने आप में क्या है, एक उपकरण है, एक साधन है, मतलब मनुष्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति का एक साधन है। कौन? राज्य। कौन कहता है ये? राज्य का यंत्रीय सिद्धांत। दो बातें क्लियर। तीसरी बात आइए, राज्य सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति है। मतलब जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है ये ये मानकर चलता है कि जो राज्य है वह सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति है। किसकी अभिव्यक्ति है? सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति है। अब यहाँ एक बात आ गई कि सामान्य इच्छा है ही क्या? वैसे सामान्य इच्छा का सिद्धांत जीन जैक्स रूसो ने दिया है। किसने दिया बेटा? जीन जैक्स रूसो ने। जीन जैक्स रूसो की सबसे महत्वपूर्ण जो पुस्तक है वह है सामाजिक अनुबंध, सोशल कॉन्ट्रैक्ट, सामाजिक अनुबंध, सामाजिक संविदा, सामाजिक समझौता। ठीक है, ये इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक का नाम है, इसके अंतर्गत इसका उल्लेख किया गया है। मतलब रूसो ने जो सामाजिक समझौते का उल्लेख किया है अपनी पुस्तक सामाजिक अनुबंध में किया है। अब चूंकि यहाँ जीन जैक्स रूसो ने सामान्य इच्छा का सिद्धांत दिया है, अब जो सामान्य इच्छा है ये क्या है, पहले तो मैं थोड़ा ये बताऊंगा। देखो, जीन जैक्स रूसो ने कहा है कि सामान्य इच्छा को समझना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि प्रत्येक व्यक्ति की दो प्रकार की इच्छाएं होती हैं, चाहे कोई भी व्यक्ति क्यों ना हो पूरी दुनिया में, चाहे मैं हो आप हो, प्रत्येक व्यक्ति की दो इच्छाएं होती हैं, दो प्रकार की इच्छाएं होती हैं। एक यथार्थ इच्छा होती है, दूसरा वास्तविक इच्छा होती है। यथार्थ इच्छा का आधार स्वार्थ होता है, वास्तविक इच्छा का आधार विवेक होता है या परमार्थ होता है, हैं? यथार्थ इच्छा को तात्कालिक इच्छा भी कहा जाता है और वास्तविक इच्छा को आदर्श इच्छा भी कहा जाता है। मतलब यथार्थ इच्छा और तात्कालिक इच्छा का आधार स्वार्थ होता है और दूसरी इच्छा वास्तविक इच्छा है। वास्तविक इच्छा का आधार वास्तविक रूप में विवेक होता है, परमार्थ होता है, जिसे कि आदर्श इच्छा भी कहा जाता है। जैसे मैं एक उदाहरण देकर के समझाऊं कि एक पुलिस अधिकारी के द्वारा किसी अपराधी को गिरफ्तार किया जाता है। मान लीजिएगा किसी अपराधी ने कोई भी दंड किया है, कोई हत्या की है या चोरी की है, डकैती की है, कोई भी अपराध किया है, तो एक पुलिस अधिकारी के द्वारा उसको अरेस्ट कर लिया जाता है, गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब वो जो अपराधी है पुलिस अधिकारी को रिश्वत दे रहा है, अगर वह रिश्वत लेकर के उस अपराधी को छोड़ देता है तो ये इच्छा कैसी होगी? यथार्थ इच्छा है। क्यों? क्योंकि इसका आधार स्वार्थ है, रिश्वत लेना। हम्म? अब वास्तव में यदि वह अधिकारी चाहे अपराधी कितनी ही रिश्वत क्यों ना दे, लेकिन उसको दंड देगा, रिश्वत लेकर उसे छोड़ेगा नहीं, रिश्वत लेगा ही नहीं। तो ये जो इच्छा है ये बेटा वास्तविक इच्छा है। कैसी इच्छा है? ये वास्तविक इच्छा है क्योंकि इसका आधार विवेक है, परमार्थ है, है? ये आदर्श इच्छा है। तो वास्तव में वास्तविक इच्छाओं का जो योगफल होता है, वास्तविक इच्छाओं का जो योगफल होता है वही सामान्य इच्छा कहलाता है। बाकी मैंने सामान्य इच्छा के ऊपर अलग से लेक्चर अपलोड कर दिया है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं जीन जैक्स रूसो के अंतर्गत। किसमें? जीन जैक्स रूसो में, मतलब पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत आप प्लेलिस्ट में रूसो के नाम से मैंने बना रखा है, रूसो का सामान्य इच्छा का सिद्धांत आप वहां पर इस चीज, इस सिद्धांत को अच्छे से समझ सकते हैं। क्योंकि यहाँ तो हम यंत्रीय सिद्धांत की बात करेंगे, लेकिन फिर भी मैंने आपको संकेत दे दिया है। आप देखो, सबसे पहले यहाँ ध्यान देंगे कि जो राज्य के स्वरूप का आंगिक सिद्धांत है, तुलना करनी है हमें। आंगिक सिद्धांत मतलब जो, राज्य के स्वरूप का पहला ही सिद्धांत मैंने अपलोड किया है, जैव या आंगिक या सावयव सिद्धांत। क्योंकि आंगिक सिद्धांत राज्य की तुलना जीवित प्राणी से करता है, व्यक्ति से करता है, हैं? जैसे कि प्लेटो कह रहे कि राज्य व्यक्ति का विराट रूप है, अरस्तु कह रहे राज्य परिवार का विराट रूप है। फिर आगे चलकर हर्बर्ट स्पेंसर ने आंगिक सिद्धांत व्यवस्थित रूप में दिया था। आपसे एग्जाम पूछा जाए कि आंगिक सिद्धांत व्यवस्थित रूप में किसने दिया है, तो हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया है। ठीक है बेटा, तो आंगिक सिद्धांत राज्य को उच्चतर विवेक या परम सत्य की अभिव्यक्ति मानता है। अब नोट करेंगे, आंगिक सिद्धांत राज्य को उच्चतर विवेक, उच्चतर विवेक या परम सत्य की अभिव्यक्ति मानता है, जैसा कि विशेषकर हीगल ने भी इस बात को स्वीकार किया है। और जो ये यंत्रीय सिद्धांत है, यंत्रीय सिद्धांत राज्य को उच्चतर इच्छा की अभिव्यक्ति मानता है। आपको तो यंत्रीय सिद्धांत समझना है इसमें, तो यंत्रीय सिद्धांत राज्य को उच्चतर इच्छा की अभिव्यक्ति मानता है, है? किसकी? उच्चतर इच्छा की अभिव्यक्ति मानता है। और उच्चतर इच्छा की अभिव्यक्ति मानता है जिसे कि सामान्य इच्छा कहा जा रहा है। सामान्य इच्छा क्या है, मैंने आपको समझा दिया है। तो इसके प्रमुख प्रवर्तक है हॉब्स, टॉमस हॉब्स, हम्म, हॉब्स है जिसकी <clears throat> सबसे महत्वपूर्ण जो पुस्तक है वो लेवियाथन है। क्या है? लेवियाथन। ठीक है, हॉब्स के ऊपर भी मैंने कितने लेक्चर अपलोड कर रखे हैं, पश्चिमी राजनीतिक चिंतन में आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद में जॉन लॉक किसके समर्थक है? जॉन लॉक ये भी एक संविदावादी विचारक है, हॉब्स भी संविदावादी विचारक है। हॉब्स ने भी, जॉन लॉक ने भी और रूसो ने भी राज्य का सामाजिक समझौता सिद्धांत दिया है। मतलब राज्य का जो उत्पत्ति होती है वह समझौते के परिणामस्वरूप होती है। मतलब राज्य की उत्पत्ति के बारे में हॉब्स, लॉक और रूसो इन तीनों ही विचारकों ने सामाजिक समझौता सिद्धांत दिया है। इनका कहना है कि राज्य का मनुष्यों ने निर्माण किया है, मतलब समझौते के परिणाम स्वरूप राज्य का अस्तित्व में आना होता है या राज्य की उत्पत्ति होती है। कौन? हॉब्स, लॉक और रूसो। हॉब्स, लॉक, रूसो इन तीनों के ऊपर मैंने कितने लेक्चर अपलोड कर रखे हैं, पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो हॉब्स की पुस्तक है लेवियाथन। इसके बाद में जॉन लॉक है। जॉन लॉक की सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है शासन पर दो निबंध, शासन पर दो निबंध। उसके बाद में फिर चूंकि हॉब्स इसके समर्थक हैं, जॉन लॉक भी यंत्रीय सिद्धांत के समर्थक हैं और जेरेमी बेंथम भी इसके समर्थक है। जेरेमी बेंथम इन्होंने अपना एक सूत्र दिया है, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। मतलब ये राज्य को अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख का साधन मानते हैं। कौन? जेरेमी बेंथम अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख का साधन मानते हैं, राज्य को साधन ही मान रहे हैं ये भी। तो जेरेमी बेंथम उपयुक्तवाद के जनक है। बेंथम के ऊपर भी मैंने कितने लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत। इसके बाद में रूसो राज्य को सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति मानते हैं। अब देखें बेटा, यहाँ रूसो राज्य को सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति मानते हैं और रूसो का जो सामान्य इच्छा का सिद्धांत मैंने अलग से अपलोड कर दिया, बाकी इसका क्या अर्थ है प्रारंभ में मैंने समझा दिया। अब जो जीन जैक्स रूसो है, रूसो राज्य को सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति मानते हैं। सामान्य इच्छा किसे कहते हैं? जो वास्तविक इच्छाओं का योगफल होता है, मतलब वास्तविक इच्छाओं का आधार परमार्थ होता है, जिसे आदर्श इच्छा भी कहा जाता है, है? जबकि यथार्थ इच्छा का आधार स्वार्थ होता है। तो वास्तविक इच्छाओं का जो योगफल होता है, मतलब ऐसी इच्छाएं जिनका आधार विवेक होता है, उनका जो योगफल होता है, जोड़ होता है, वही सामान्य इच्छा कहलाता है। मैं फिर कह रहा हूँ, सामान्य इच्छा को आपको व्यापक रूप में समझना है तो मैंने लेक्चर अपलोड कर रखा है सामान्य इच्छा के सिद्धांत के नाम से, प्लेलिस्ट में देखेंगे पश्चिमी राजनीतिक चिंतन में। अब जो रूसो है राज्य को सामान्य इच्छा के अभिव्यक्ति मानते हैं, तो यहां आकर के रूसो आदर्शवादी सिद्धांत के निकट चले जाते हैं। किसके निकट चले जाते हैं? आदर्शवादी सिद्धांत के निकट चले जाते हैं। तो ये तीसरा इसकी मान्यता होगी, राज्य सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति। कौन कहता है? यंत्रीय सिद्धांत कहता है। चौथा है राज्य परस्पर विरोधी हितों में सामंजस्य का साधन है। ध्यान दें यहाँ पर, राज्य परस्पर विरोधी हितों में सामंजस्य का साधन है। आज भी यदि माना जाए तो राजनीतिक अर्थ यही माना जाता है कि परस्पर विरोधी हितों में सामंजस्य स्थापित करने की जो प्रक्रिया होती है वही राजनीति कहलाती है। आज, आज अगर हम देखें तो, तो वास्तव में ये यंत्रीय सिद्धांत कह रहा है कि राज्य परस्पर विरोधी हितों में सामंजस्य का साधन है, विरोधी हितों में सामंजस्य का साधन है। मूल बात एक ही आ रही है कि यंत्रीय सिद्धांत राज्य को एक साधन मानता है, साधन मानता है, साधन मानता है, उपकरण मानता है, उपकरण मानता है, उपकरण मानता है, व्यक्ति को साध्य मानता है, साध्य मानता है, साध्य मानता है। इसलिए व्यक्तियों ने अपने उपयोग और लाभ के लिए राज्य का निर्माण किया है। मनुष्यों ने अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए राज्य का निर्माण किया है, इसलिए राज्य को मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन माना जाता है, साधन माना जाता है, साधन माना जाता है। यस, अब देखिए यहाँ मैंने लिखा है सामान्य हित की सिद्धि के लिए बल प्रयोग मूलक शक्ति का प्रयोग करता है। मतलब यहाँ जो राज्य है वह राज्य सामान्य हित की सिद्धि के लिए बल प्रयोग मूलक शक्ति का प्रयोग करता है। राज्य का हित व्यक्तियों के हित से बढ़कर नहीं हो सकता, मतलब राज्य का हित व्यक्तियों के हित से बढ़कर नहीं हो सकता। यदि व्यक्ति का अहित किया जा रहा है तो ऐसी स्थिति में राज्य के द्वारा जो आदेश दिए जाए उन आदेशों का उल्लंघन किया जा सकता है। जॉन लॉक ने तो क्रांति तक का अधिकार दिया है कि अगर राज्य जनता के हित में कानून नहीं बनाता है तो फिर ऐसी स्थिति में जनता विद्रोह कर सकती है और ऐसे शासक को पद से हटा सकती है। तो ध्यान दें, राज्य का हित व्यक्तियों के हित से बढ़कर नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि राज्य अपने आप में साधन है और व्यक्ति अपने आप में साध्य है। इसलिए राज्य और समाज के द्वारा किसी भी रूप में कोई गलत कानून बनाया जाता है, कोई भी ऐसी प्रथा परंपरा रूढ़ी है जिससे व्यक्ति का हित हो रहा है, तो ऐसे कानून परंपरा रीति रिवाज को मानने के लिए मनुष्य बाध्य नहीं है, क्योंकि मनुष्यों ने स्वयं ने राज्य और समाज का निर्माण किया है। इसलिए राज्य और समाज तो व्यक्तियों के लिए उपकरण है और व्यक्ति अपने आप में साध्य है। व्यक्ति का हित किसी भी सूरत पर नहीं हो सकता। ऐसी स्थिति में राज्य और समाज को बदला जा सकता है, मगर व्यक्ति का हित किसी भी सूरत पर नहीं होने दिया जाएगा। इसलिए यह सिद्धांत ये कहता है कि व्यक्ति अपने आप में साध्य है, जबकि राज्य उसका साधन है। यस, समाज साधन है।
अब इसके बाद में ध्यान दे बेटा, ये कह रहा है कि राज्य का हित व्यक्तियों के हित से बढ़कर नहीं हो सकता। मतलब व्यक्ति के हित को प्राथमिकता दी जाएगी और व्यक्ति के हित को प्राथमिकता दी जाएगी तो यही एक प्रकार से आरंभिक व्यक्तिवाद है, क्योंकि यह व्यक्ति के हित को महत्व दिया जा रहा है, व्यक्ति को साध्य माना जा रहा है और यहाँ राज्य को पृथक पृथक व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का साधन माना है। मतलब यहाँ जो ये विचार दिया जा रहा है यही एक प्रकार से व्यक्तिवाद की शुरुआत है, आरंभिक व्यक्तिवाद है। व्यक्तिवाद का केंद्र बिंदु व्यक्ति की स्वतंत्रता होता है, है? व्यक्तिवाद का केंद्र बिंदु अपने आप में व्यक्ति को साध्य मानता है, राज्य को साधन मानता है। तो यहाँ राज्य को पृथक पृथक व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का साधन माना है। मतलब आरंभिक व्यक्तिवाद के अंतर्गत राज्य को एक साधन ही माना गया है। और इसके बाद में फिर आधुनिक जो बहुलवाद है वह विभिन्न समूहों के हितों में तालमेल का साधन मानता है राज्य को। मतलब आरंभिक व्यक्तिवाद तो राज्य को क्या है, पृथक पृथक व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का साधन मानता है। ये तो व्यक्तियों के हितों में, व्यक्तियों के, फिर से बोल रहा हूं मैं, पृथक पृथक व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का साधन मानता है। जबकि जो आधुनिक बहुलवाद है वह विभिन्न समूहों के हितों में तालमेल का साधन मानता है। मतलब जो बहुलवाद है वह राज्य को विभिन्न समूह के हितों में तालमेल का साधन मानता है। फिर बोल रहा हूं, जो बहुलवाद है, आधुनिक बहुलवाद है, बहुलवाद के ऊपर मैंने अलग से लेक्चर अपलोड कर दिया है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हो पॉलिटिकल theory में। तो ये जो बहुलवाद है वह विभिन्न समूहों के हितों में तालमेल का साधन मानता है। और आरंभिक व्यक्तिवाद क्या मानता है, पृथक पृथक व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का साधन मानता है राज्य को। तो यहाँ व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का साधन माना जा रहा है, यहाँ समूह के हितों में तालमेल का साधन माना जा रहा है। बाकी राज्य व्यक्तिवाद आरंभिक व्यक्तिवाद में भी साधन है और आधुनिक बहुलवाद में भी साधन ही माना जा रहा है। ये हो गया आपका राज्य परस्पर विरोधी हितों में सामंजस्य का साधन। मतलब आरंभिक व्यक्तिवाद में तो पृथक पृथक व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का इसको साधन माना जा रहा है, साधन ही माना जा रहा है राज्य को। और आधुनिक बहुलवाद में विभिन्न समूहों के हितों में तालमेल का साधन माना है, यहाँ पर भी जो है साधन ही माना जा रहा है। अंतर क्या है कि यहाँ समूह के हितों में तालमेल का साधन माना जा रहा है, यहाँ पर व्यक्तियों के हितों में सामंजस्य का साधन माना जा रहा है। ये होगी इसकी चार मान्यताएं। मुझे विश्वास है चारों मान्यताएं आप ठीक से समझ गए होंगे। इसके बाद में लेते हैं राज्य के यंत्रीय सिद्धांत की समालोचना। क्या? राज्य के यंत्रीय सिद्धांत की समालोचना। समालोचना के अंतर्गत मुख्यतः औद्योगिक युग के लिए उपयुक्त संस्थाओं के विकास में सहायता दी। अब ध्यान दें, मतलब समालोचना में सबसे पहली बात यह आ गई कि जो यंत्रीय सिद्धांत इसने क्या किया है कि औद्योगिक युग के लिए उपयुक्त संस्थाओं के विकास में सहायता दी है। चूंकि औद्योगिक युग के अंतर्गत ऐसी संस्थाओं की स्थापना जरूरी थी जो कि वास्तविक रूप में शांति, व्यवस्था और सुरक्षा स्थापित कर सके, तो फिर औद्योगिक युग के लिए यंत्रीय सिद्धांत ने वास्तविक रूप में उपयुक्त संस्थाओं के विकास में सहायता दी। और उपयुक्त संस्थाएं कौन है? राज्य ही है। इसके बाद में व्यक्तियों की स्वतंत्रता को महत्व देकर मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया। मतलब यंत्रीय सिद्धांत ने व्यक्तियों की स्वतंत्रता को महत्व दिया। मैं आपको पहले कह चुका हूं कि जो राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है, इसमें जब हम आरंभिक व्यक्तिवाद की बात करते हैं तो व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देता है, है उदारवाद की बात करते हैं तो व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देता है, व्यक्तिवाद की बात करते हैं तो व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देता है। और वैसे भी देखा जाए तो यहाँ राज्य को साधन माना जा रहा है, व्यक्ति को साध्य माना जा रहा है, इसीलिए व्यक्ति की स्वतंत्रता को महत्व देकर मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया। मतलब इसने औद्योगिक युग के अनुरूप ही, अनुकूल ही क्या किया, बाजार अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया। क्यों? क्योंकि बाजार अर्थव्यवस्था के अंतर्गत व्यक्ति की स्वतंत्रता के ऊपर बल दिया जाता है। अब इसके बाद में क्या होता है, राज्य व समाज में अंतर प्रस्तुत करके निरंकुश शासन का विरोध किया और संवैधानिक शासन को सुदृढ़ रखी या इसकी नींव सुदृढ़ रखी। ध्यान दें, अब यंत्रीय सिद्धांत ने क्या किया कि ये यंत्रीय सिद्धांत राज्य समाज में अंतर मानता है। मैंने आपको पहले बता दी कि राज्य और समाज में अंतर मानता है। कौन? यंत्रीय सिद्धांत। तो ये राज्य और समाज में अंतर प्रस्तुत करके निरंकुश शासन का विरोध किया। मतलब यंत्रीय सिद्धांत ने राज्य और समाज में अंतर मान करके ये स्पष्ट कर दिया, क्या स्पष्ट कर दिया कि इसे निरंकुश शासन का विरोध किया। अगर राज्य और समाज को एक माना जाता तो निरंकुश शासन का विरोध नहीं होता और निरंकुशता पनपती, लेकिन इसने राज्य और समाज में अंतर मारकर निरंकुश शासन का विरोध किया और संवैधानिक शासन की सुदृढ़ नींव रखी। क्या? संवैधानिक शासन की सुदृढ़ नींव रखी किसने? यंत्रीय सिद्धांत ने ही। यस, आगे बढ़ते हैं हम। व्यक्ति को साध्य मानकर समानता को स्वीकारा। मतलब जो ये राज्य का यंत्रीय सिद्धांत है, इसने व्यक्ति को क्या माना है? साध्य माना है और साध्य मान करके समानता को स्वीकार किया है और सहमति को राज्य का आधार मानकर लोकतंत्र को बढ़ावा दिया। मतलब इसने सहमति को, चूंकि यहाँ पर राज्य का निर्माण व्यक्तियों के द्वारा किया जा रहा है, तो सहमति को राज्य का आधार मानकर लोकतंत्र को बढ़ावा दिया इसने। किसने? यंत्रीय सिद्धांत ने लोकतंत्र को बढ़ावा दिया। और लोकतंत्र को जब बढ़ावा दिया तो इसने शुरू में पूंजीवाद को आगे बढ़ाया। मतलब प्रारंभ में जब यहाँ सहमति को राज्य का आधार बनाया गया तो लोकतंत्र को बढ़ावा मिला, और जब लोकतंत्र को बढ़ावा मिला तो इसने शुरू में पूंजीवाद को आगे बढ़ाया। किसको बढ़ावा दिया? पूंजीवाद को आगे बढ़ावा दिया। लेकिन पूंजीवाद को जब बढ़ावा दिया तो पूंजीवाद के परिणाम स्वरूप क्या हुआ? आर्थिक विषमता बढ़ने लगी, आर्थिक विषमता बढ़ गई, आर्थिक असमानता बढ़ गई, अमीर और गरीबी में जो अंतराल गैप है वो बढ़ता चला गया। तो फिर मैंने लिखा आर्थिक विषमता बढ़ती चली गई, और जब आर्थिक विषमता बढ़ती चली गई तो ऐसी स्थिति में इसको कम करने के लिए प्रयास किया गया, और जब आर्थिक विषमता को कम करने के लिए प्रयास किया गया तो फिर तब कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत को अपना लिया गया। ध्यान दें, तब कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत को अपना लिया। मतलब फिर इसने क्या है, राज्य के स्वरूप को परिवर्तित कर दिया गया और लोक कल्याणकारी, इसको आप लोक कल्याणकारी कह सकते हैं, तब लोक कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत को अपना लिया। क्या? तब लोक कल्याणकारी, जन कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत को अपना लिया। अब लोक कल्याणकारी सिद्धांत को अपना लिया, इसका मतलब हुआ जनहित में यहाँ पर कानून बनाए जाएंगे। लेकिन फिर भी क्या हुआ, फिर भी बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्था का समर्थन करता रहा। ये यंत्रीय सिद्धांत है, लोक कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत को तो अपना लिया, लेकिन फिर भी इसने क्या किया, फिर भी बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्था का इसने समर्थन किया। मतलब यहाँ विशेषकर हम ये कहेंगे कि मार्केट सोसाइटी, बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्था का सिस्टम का इसने समर्थन किया। और जब ये बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्था का समर्थन करता रहा तो इससे क्या हुआ, और सामाजिक विषमताओं को दूर नहीं कर पाया। मतलब जब ये बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्था का समर्थन करता रहा तो इससे क्या हुआ कि सामाजिक विषमता को दूर नहीं कर पाया। मतलब फिर भी बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्था का समर्थन करता रहा और सामाजिक विषमताओं को दूर नहीं कर पाया। मतलब ये जो ये सिद्धांत है ये वास्तविक रूप में सामाजिक विषमताओं को दूर करने में असक्षम रहा, सामाजिक विषमताओं को दूर नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि ये बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्थाओं का समर्थन करता रहा। तो यहाँ आपको ये ध्यान रखना है कि ये बात सत्य है कि लोक कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत को इसने अपना लिया था, लेकिन फिर भी बाजार समाज से जुड़ी व्यवस्था का समर्थन करता रहा और सामाजिक सा मतलब सामाजिक विषमताओं को दूर नहीं कर पाया, सामाजिक विषमताओं को दूर नहीं कर पाया। ये हो गया इसकी समालोचना। तो इसके अंतर्गत दोनों बातें आ गई हैं, मतलब इसका पक्ष और विपक्ष, इसके गुण और दोष दोनों बात इसमें समाहित है। एग्जाम में इतना ही आपसे पूछा जाता है, जो महत्वपूर्ण बात है मैंने आपको बता दी है। ये हो गया राज्य के स्वरूप का चौथा सिद्धांत, राज्य का यंत्रीय सिद्धांत, जो कि राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है। मुझे पूरा विश्वास है आप राज्य का यंत्रीय सिद्धांत ठीक से समझ गए होंगे। ओके बेटा, thank you very much, thank you very much.